Kamalnath सरकार के मंत्री सज्जन सिंह वर्मा के बयान के बाद मध्य प्रदेश में कांतिलाल भूरिया को प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने की अटकलें तेज हो गई है। इसी बीच कांतिलाल भूरिया ने MP News से एक्सक्लूसिव चर्चा में PCC चीफ को लेकर बड़ा बयान दिया है। देखिए ये खास रिपोर्ट। मध्य प्रदेश के jhabua में बड़ी जीत हासिल करने वाले कांतिलाल भूरिया की कांग्रेस में नई भूमिका को लेकर बड़ी बहस छिड़ गई है। भूरिया को डिप्टी सीएम तक प्रोजेक्ट करने वाली कांग्रेस अब उनकी ताजपोशी को लेकर परेशान है। वहीं दूसरी तरफ प्रदेश भर में भूरिया समर्थक जोश में है और जगह-जगह उनका स्वागत किया जा रहा है। विधायक पद की शपथ लेने के लिए भूरिया राजधानी भोपाल पहुंचे तो रास्ते भर कार्यकर्ताओं ने भूरिया का जोशीला स्वागत किया। भूरिया की नई पारी को लेकर होने वाले फैसले से पहले कांग्रेस के अंदर घमासान खड़ा होता दिख रहा है। इस पूरे मामले में स्वयं ज्योतिरादित्य सिंधिया और सीएम Kamalnath का रिएक्शन अब तक नहीं आया है। लेकिन कांतिलाल भूरिया ने आष्टा में MP News से चर्चा में jhabua में अपनी जीत को ऐतिहासिक बताया। साथ ही प्रदेश अध्यक्ष को लेकर कहा कि ये हाईकमान के अधिकार क्षेत्र का काम है, इसमें हमारी नहीं चलती है।
भाई चुनाव में एक ऐतिहासिक जीत हुई है। हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री माननीय Kamalnath जी के नेतृत्व में ये एक ऐतिहासिक जीत हमने हासिल की है। पूरे प्रदेश के हमारे लोग माननीय मुख्यमंत्री के नेतृत्व में विश्वास किया है और उसी का परिणाम हमने ऐतिहासिक जीत हासिल की है। ये हाईकमान का अधिकार के क्षेत्र मामला, हमारे नेता सोनिया जी, राहुल जी, प्रियंका गांधी, माननीय मुख्यमंत्री जी वो फैसला करते हैं, आपकी हमारी मन की बात नहीं चलती।
बहरहाल jhabua में जीत हासिल कर कांग्रेस ने संख्या गणित में भले ही मजबूती हासिल कर ली हो, लेकिन भूरिया की नई पारी को लेकर कांग्रेस में संकट के हालात जरूर खड़े हो गए हैं। अब देखना होगा कि हाईकमान क्या फैसला लेता है। Bureau report, MP news, Ashta.